हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल SSC GK HUB में स्वागत है। मैं हूं उदय शंकर। बच्चों, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग भारत के भूगोल से रिलेटेड कुछ MCQ को देखेंगे जो कि प्रीवियस exams में पूछे गए हैं। ये MCQ बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये एक बार नहीं, ये कई बार पूछे गए हैं। आगे आने वाले परीक्षा के लिए भी ये काफी महत्वपूर्ण साबित होंगे। बच्चों, इन MCQ को पहले आप पहले डील कीजिए, पहले आप इनको हल कीजिए। वीडियो पॉज करके, चूंकि हमें टोटल 50 MCQ करने हैं तो वीडियो तेजी से आगे की ओर बढ़ेगा। आप वीडियो को पॉज कर लें, आप उसको हल करें, फिर आप अपने आंसर को हमारे आंसर से एक बार जांच कर लें। इस प्रकार आपका सेल्फ असेसमेंट हो पाएगा, आप अपनी तैयारी का आकलन कर पाइएगा कि आपका अभी भारत के भूगोल से संबंधित तैयारी कैसी है। चलिए, तो आज के इस वीडियो सेशन के पहले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। सवाल क्या है, भारत में तटीय राज्यों की संख्या है, तटीय राज्य भारत में कितने हैं? ऑप्शन दिया है ए में 6, 7, बी में 7, सी में 8 और डी में 9। आपको भारत में तटीय राज्यों की संख्या बताना है। देखिए, भारत में जो तटीय राज्यों की संख्या है वो टोटल 9 है, ठीक है ना। हमारा जो राइट आंसर होगा, 1 का आंसर जो होगा वो डी होगा। अब ये तटीय राज्य कौन कौन से हैं, ठीक है, पहले उनकी संख्या को तो हम लोग देख लिए कि वो 9 है। अब उनके थोड़ा सा नामों को देखते हैं। यदि हम भारत की पूर्वी साइड से अगर हम आते हैं तो सबसे पहले मिलता है हमें वेस्ट बंगाल डब्ल्यू बी। इसके बाद हमारा अगला जो स्टेट है वो है उड़ीसा। इसके बाद हम आते हैं तो हमें मिलता है आंध्र प्रदेश। उड़ीसा के बाद हमें आते हैं तो हमें मिलता है आंध्र प्रदेश। इसके बाद फिर हमें मिलता है तमिलनाडु। चलिए, ये तो पूर्वी साइड से हो गए। अब हम फिर हम इसी तरह से हम आगे की ओर बढ़ रहे हैं। इसके बाद हमें तमिलनाडु से सटा राज्य मिलता है केरल, जो कि तटीय राज्य है, है ना। ये सभी राज्य जो है वो सी के किनारे हैं, मतलब सी इनसे गुजरता है, आप ऐसा समझिए, ठीक है। इसके बाद आते हैं कर्नाटक, केरल के बाद आते हैं कर्नाटक, ठीक है ना। चलिए, इसके बाद हमारा नेक्स्ट राज्य है गोवा। इसके बाद हम मिलते हैं महाराष्ट्र में, और इसके बाद हमारा जो तटीय राज्य है वो है गुजरात। तो इस प्रकार भारत में है ना तटीय राज्यों की संख्या टोटल 9 है। 1 W B West Bengal, Orissa number 2, Andhra Pradesh number 3, Tamil Nadu number 4, Kerala number 5, Karnataka number 6, Goa number 7, Maharashtra और गुजरात 8 और 9। इस प्रकार ये 9 स्टेट ऐसे हैं जो कि कोस्टल स्टेट्स कहलाते हैं। चलिए, तो हमारा 1 का राइट आंसर हमारा डी होगा। आते क्वेश्चन नंबर सेकंड में, कह रहे कि कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है ना। ये 37 डिग्री जो नॉर्थ है हमारा जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कितने राज्यों से गुजरती है, उसकी संख्या ऑप्शन ए में दिया 6, बी में दिया है 8, सी में दिया है 7 और डी में दिया है 9। कितने ऐसे राज्य हैं जिनसे होकर के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा गुजरती है।
आप पहले वीडियो को पॉज कर लें, वीडियो को पॉज करके आप इसे हल करें। चलिए, इसकी संख्या जो है, इन राज्यों की संख्या है आठ, ठीक है ना। आठ ऐसे राज्य हैं जिनसे होकर के कर्क रेखा गुजरती है। अब कर्क रेखा किन किन राज्यों से गुजरती है, जब आप मैप को जब आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि कर्क रेखा सबसे पहले अगर हम पश्चिम भारत से चले तो वो कर्क रेखा गुजरती है सबसे पहले गुजरात से। गुजरात से अब सटे राज्य कौन कौन है उनसे ये कर्क रेखा आपको गुजरते चलेगी। तो राजस्थान का सबसे जो निचला भाग है, है ना, गुजरात के तो सेंटर से गुजरती है, लेकिन जो राजस्थान का सबसे जो बॉटम भाग है, सबसे दक्षिण भाग है, तो वो भी वहां से भी ये कर्क ऑफ जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो गुजरती है, यानी कि राजस्थान का भी सबसे जो दक्षिण भाग है वो शामिल आ जाता है। इसके बाद एमपी का एक बड़ा क्षेत्र जो है वो कर्क रेखा से गुजरती है। एमपी का टूटा हुआ जो राज्य है वो छत्तीसगढ़, तो जाहिर सी बात है कि वहां से भी ये कर्क रेखा गुजरेगी। चलिए, इसके बाद हम आ जाते हैं तो हमें मिलता है झारखंड, ठीक है ना। इसके बाद हमें मिलता है झारखंड, झारखंड के बाद हमें मिलता है वेस्ट बंगाल डब्ल्यूबी, और इसके बाद पूर्वोत्तर दो राज्य हैं त्रिपुरा और मिजोरम, जिससे कि कर्क रेखा गुजरती है, त्रिपुरा और एक हुआ मिजोरम। तो इस प्रकार टोटल राज्यों की संख्या कितनी है, आठ है। ये कर्क रेखा देशांतर है ना, ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, इक्वेटर है, ठीक है ना, इन सारे प्रश्न, इन सारी चीजों से प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेंगे। तो ये एट भारतीय स्टेट्स हैं जिससे कि होकर के कर्क रेखा गुजरती है। अतः हमारा टू का राइट आंसर क्या होना चाहिए, टू का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। चलिए स्टेट्स को आप देख सकते हैं one two three four five six seven eight. चलिए आते पॉइंट नंबर क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर आते हैं। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है, ठीक है ना। चलिए, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र मतलब एनसीआर, नेशनल कैपिटल रीजन। हमेशा आप पेपर में देखते होंगे एनसीआर, दिल्ली एंड एनसीआर, ठीक है ना। तो जब दिल्ली का नाम आता है तो उसके साथ एनसीआर को भी जोड़ा जाता है। कभी हमने क्या सोचा है कि एनसीआर में कौन कौन से शहर, कौन कौन से जिले या किस किस स्टेट के आ, मतलब इसमें शहर या जिले आते हैं। तो चलिए, पूछ रहा है क्या कि एनसीआर में नहीं सम्मिलित है। चलिए, हरियाणा का भाग, पंजाब का भाग, राजस्थान का भाग और उत्तर प्रदेश का भाग, इसमें से किसका भाग सम्मिलित नहीं है? इसका जो राइट आंसर होना चाहिए बच्चों वो पंजाब का भाग होना चाहिए, ठीक है ना। पंजाब जो है वो दिल्ली से सटा नहीं है। हालांकि देखिए दिल्ली से सटा तो राजस्थान भी नहीं है, दिल्ली से सटा तो राजस्थान भी नहीं है, लेकिन राजस्थान के दो जिला जो है, ठीक है ना, अलवर और भरतपुर, ठीक है ना, अलवर और भरतपुर को एनसीआर में शामिल किया गया है, ठीक है ना। ये दो जिले हैं अलवर और भरतपुर जिनको एनसीआर में शामिल किया गया है। इसके अलावा हरियाणा दिल्ली से टच करता है, उत्तर प्रदेश का जो उत्तरी भाग है वो दिल्ली से टच करता है। तो इनके जो बहुत सारे जिले जो हैं वो एनसीआर में शामिल है। राजस्थान का कोई भी भाग हालांकि वो एनसीआर से टच नहीं, सॉरी दिल्ली से टच नहीं करता है, लेकिन उसके दो जो जिले हैं अलवर और भरतपुर को एनसीआर में शामिल किया गया है। पंजाब का कोई भी भाग ना तो टच करता है ना तो उससे शामिल किया गया है। अतः हमारा राइट आंसर बी होना चाहिए। थ्री का आंसर हमारा बी होगा। आइए क्वेश्चन नंबर फोर में, भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है? ये सवाल कई बार पूछा गया है। ये सबसे लंबा समुद्री तट वाला राज्य भारत का कौन सा है, ये सवाल बहुत बार पूछा गया है। चलिए ऑप्शन ए में है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, बी में है महाराष्ट्र, सी में है गुजरात और डी में है तमिलनाडु। भारत का सबसे लंबा तट, जो समुद्री तट वाला जो राज्य है वो बच्चों कौन सा है? क्या आप इसको आसानी से बना सकते हैं? तो वो राज्य है गुजरात, ठीक है ना। थ्री का राइट, सॉरी फोर का राइट आंसर हमारा जो होगा वो सी होगा। और इसके बाद स्थान आता है आंध्र प्रदेश का। सबसे पहले जो समुद्री तट वाला जो सबसे बड़ा राज्य है गुजरात है, और जो दूसरा जो सबसे बड़ा राज्य है वो आंध्र प्रदेश है। तो आपको इसमें दे दिया गया है, गुजरात का नाम दे दिया गया है, अतः हमारा फोर का राइट आंसर क्या बनने वाला है? सी बनने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर देखते हैं। करें कि साइलेंट वैली है ना स्थित है, साइलेंट वैली जिसका हिंदी नाम है शांत घाटी, किस राज्य में स्थित है? केरल में, तमिलनाडु में, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए केरल में, ठीक है ना। साइलेंट वैली नेशनल पार्क वहां पर है और ये अपने बहुत ही मतलब आप ऐसा समझिए कि ये मतलब कि आ, आ, मतलब वनस्पति के लिए है ना एक एक बहुत ही एक मतलब समृद्ध शाली एक मतलब राष्ट्रीय पार्क है, जो अपने मतलब कि बहुत ज्यादा यहाँ स्पेसीज है वनस्पतियों का, ठीक है ना। और यहाँ के सिंह पूंछ वाला एक जानवर पाया जाता है, मेकॉक नाम का एक जानवर है जो कि जिसका जो लायन टेल उसको एनिमल कहा गया है, ठीक है ना। तो उसका ये मतलब सबसे बड़ा आवास क्षेत्र है साइलेंट वैली। तो साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो इसका जो राज्य है वो केरल है, यानी कि फाइव का राइट आंसर हमारा ए होने वाला है। आते हैं नंबर सिक्स में, क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखते हैं, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? ठीक है ना, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? ऑप्शंस आपके हैं सामने, उत्तर पूर्वी हिमालय, केवल पूर्वी हिमालय, उत्तराखंड हिमालय और कश्मीर हिमालय। हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? एक्चुअली करेवा क्या है? हिमोढ़ निक्षेप है ना, हिमोढ़ का निक्षेप हो जाता है वहां पर एक तरह का, और इसमें केसर की बहुत ज्यादा खेती होती है। अब तो आपको हिंट मिल गया होगा कि करेवा जो भू आकृति है इसमें केसर की खेती बहुत ज्यादा होती है, और केसर की खेती केवल और केवल कश्मीर में होती है, मतलब कश्मीर उसका प्रमुख उत्पादक राज्य है। तो इसका मतलब है कि हमारा ये जो करेवा जो भू आकृति है ये कहाँ पाया जाता है? तो कश्मीर हिमालय में, यानी कि हमारा सिक्स का राइट आंसर डी होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन में मूव करते हैं। निम्न में से कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? ठीक है ना, कौन सा मेघालय पठार का अंश नहीं है? भुवन पहाड़िया, गारो पहाड़िया, खासी पहाड़िया, जयंतिया पहाड़िया।
मेघालय पठार के अंश इसमें से कौन सा नहीं है, सवाल आपका ये है। आप वीडियो को पॉज कर ले, वीडियो को पॉज कर करके आप अपने सेल्फ असेसमेंट कर सकते हैं। इसमें भुवन पहाड़ियां जो है वो मेघालय पठार का अंश नहीं है। देखिए गारो, खासी और जैंतिया, ये जो तीन जो नाम है गारो, खासी और जैंतिया, ये वहां के ये मूल निवासी भी है। मेघालय के जो आदिवासी जो ट्राइब्स हैं वो गारो, खासी और जैंतिया, उनका नाम है गारो, खासी और जैंतिया। ये ट्राइब का भी नाम है, आप ऐसा समझिए। और ये पहाड़ियों का भी नाम है, इस इनके नाम से पहाड़ियां भी है और इनके नाम से जनजाति भी है। ट्राइब भी जो होती है वो मेघालय में है और पहाड़ियां भी है वो मेघालय में है। तो मेघालय पठार का अंश नहीं है, वो है भुवन पहाड़िया, यानी कि सेवन का राइट आंसर हमारा ई होगा। गारो, खासी, जैंतिया ये आदिवासी जो है ये मेघालय में भी है और इस नाम से जो पहाड़ी है वो, वो भी मेघालय में है। तो हमारा राइट आंसर सेवन का ई होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं। निम्न में कौन सा चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? सबसे नया चट्टान प्रणाली कौन है? ठीक है, चलिए ऑप्शन ए में दिया विंध्यन, ऑप्शन बी में दिया है कुडप्पा, ऑप्शन सी में दिया है धारवाड़ और ऑप्शन डी में दिया गोंडवाना। सबसे नया बताना है, तो इसमें सबसे जो नया जो चट्टान प्रणाली है वो है गोंडवाना का, ठीक है ना। गोंडवाना का चट्टान प्रणाली सबसे नया है, यानी एट का राइट आंसर हमारा ए होना चाहिए। आइए नंबर नाइन में, वह दर्रा जो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है ना, सबसे अधिक ऊंचाई पर कौन सा दर्रा अवस्थित है? चलिए, जोजिला दर्रा, रोहतांग दर्रा, नाथुला दर्रा और खैबर दर्रा। इसमें हमें बताना है कि सर्वाधिक ऊंचाई पर कौन सा दर्रा है। जोजिला दर्रा लद्दाख में है। चलिए सबका पहले लोकेशन हम लोग देख लेते हैं, इसके बाद फिर हम लोग बात करेंगे। रोहतांग दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश में है। इसी दर्रे में ना अटल सुरंग का निर्माण किया गया है, है ना, हिमाचल प्रदेश में। बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि किस दर्रे में अटल सुरंग, जो दुनिया का सबसे बड़ा सड़क सुरंग है, सबसे लंबा सड़क सुरंग है, वो किस दर्रे में है? तो वो रोहतांग दर्रा में है, जो कि हिमाचल प्रदेश में है। तो हिमाचल प्रदेश के रोहतांग दर्रा में क्या है, एक और इंफॉर्मेशन हम लोग लेते हैं, तो वो अटल सुरंग है, ठीक है ना, अटल सुरंग है और इसकी लंबाई जो है वो नौ किलोमीटर से ज्यादा है। अटल सुरंग की लंबाई जो नौ किलोमीटर से ज्यादा है, आप ऐसा समझिए, ये दुनिया का सबसे बड़ा लंबा सड़क सुरंग है। चलिए नाथुला जो है, यही सवाल पूछा गया है ना, तो नाथुला सबसे सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित जो है दर्रा, वो नाथुला दर्रा है, जो कि सिक्किम में है। ये दर्रा जो है ना वो सिक्किम में है, जो कि सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। यानी हमारा नाइन का आंसर क्या होगा, सी होगा, ठीक है। और खैबर दर्रा जो है ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर है, यानी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को कनेक्ट करने वाला जो दर्रा है वो खैबर दर्रा है। यह हमारे देश में ये दर्रा नहीं है, ठीक है ना। खैबर दर्रा जो है वो पाकिस्तान अफगानिस्तान के सीमा पर है।
आप ऐसे समझिए। तो हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए? हमारा नाइन का राइट आंसर सी होना चाहिए, ठीक है। नाथुला दर्रा जो है वो सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा है। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, बात को लेके आगे चलते हैं। निम्न निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है? ठीक है ना, ये अलकनंदा और भागीरथी किस जगह पर आकर के गंगा के नाम से जाने जाते हैं? एक जगह है जहां पर अलकनंदा और भागीरथी मिलते हैं और फिर वहां से आगे जहां तक गंगा का प्रवाह है, जहां तक उस नदी का प्रवाह है, उसको गंगा कहा गया है। तो ऑप्शन ए में है विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्रप्रयाग और देवप्रयाग। इसमें से हमें चुनाव करना है कि किस जगह पर अलकनंदा और भागीरथी आकर के मिलते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर होना चाहिए देवप्रयाग, ठीक है ना। देवप्रयाग नामक स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी मिलते हैं और यहीं से आगे की ओर जो नदी का प्रवाह होता है वो गंगा के नाम से जाना जाता है। यानी कि हमारा टेन का राइट आंसर जो होगा वो डी होगा। चलिए आते हैं नंबर इलेवन में। निम्नलिखित नदियों में से किन को जोड़ने का कार्य किया गया है, है ना, जो रिवर लिंकिंग जो प्रोजेक्ट के तहत किन नदियों को जोड़ा गया है इसमें से। चलिए ऑप्शन क्या कर रहे हैं, कावेरी और तुंगभद्रा, गोदावरी और कृष्णा, महानदी और सोन, नर्मदा और ताप्ती। तो इसमें से किन नदियों को जोड़ने का काम किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? इसका राइट आंसर होना चाहिए गोदावरी और कृष्णा, ठीक है ना। गोदावरी और कृष्णा को जोड़ने का कार्य किया गया, यानी कि इलेवन का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखते हैं। किस नदी की घाटी गहरी खड़ग भूमि, खड़ग भूमि नहीं समझ में आता है तो रेविंग रेविन समझिए, ठीक है ना, या नहीं समझ में तो इसका एक और नाम है बीहड़, है ना, ये बहुत गहरा बीहड़ बनाते हैं। तो किस नदी की घाटी गहरी खड़ग भूमि, है ना, या इसको राविन्स कहिए, के लिए विख्यात है, मतलब कि गहरे बीहड़ के लिए विख्यात है। नर्मदा नदी, सोन नदी, चंबल नदी और ताप्ती नदी। तो इसका जो राइट आंसर क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बच्चों इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर थोड़ा वीडियो पॉज करके बनाइए। इसका राइट आंसर सी होना चाहिए, चंबल नदी, ठीक है ना। चंबल नदी जो है वो बीहड़ के लिए या गहरी राविन्स के लिए प्रसिद्ध है। चलिए ये घड़ियाल का आप ऐसा समझिए, जो चंबल नदी है ये घड़ियाल का प्राकृतिक आवास भी है, घड़ियाल का प्राकृतिक आवास भी है, प्राकृतिक आवास भी है। चलिए ये इंपॉर्टेंट बात है चंबल नदी से रिलेटेड, यानी कि 12 का राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए, 12 का राइट आंसर सी होना चाहिए। आइए 13 नंबर में, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये सवाल कई बार पूछा गया है, बार बार पूछा गया है कि जब बंगला सॉरी जब गंगा नदी बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो उसका नाम क्या हो जाता है? लोहित, पद्मा, काली गंगा, नौगंगा। तो गंगा को बांग्लादेश में जाना जाता है पद्मा नाम से, है ना, गंगा को बांग्लादेश में जाना जाता है पद्मा के नाम से, यानी कि थर्टीन का राइट आंसर हमारा बी होगा।
आइए क्वेश्चन नंबर चौदह में आते हैं। कह रहा है क्या बेतवा नदी निकलती है? बेतवा नदी कहां से निकलती है? अरावली के पहाड़ी से, सतपुरा के पहाड़ियों से, विंध्यन पहाड़ियों से और पश्चिमी घाट से। बेतवा नदी का जो ओरिजिन है, जो इसका स्रोत स्थल है, वह कहाँ है? आपसे यह सवाल पूछा गया है। एक बार पुनः ऑप्शन देखते हैं, अरावली पहाड़ियों से, सतपुरा पहाड़ियों से, विंध्यन पहाड़ियों से और पश्चिमी घाट से। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए विंध्यन पहाड़ियों से, ठीक है ना। इसका राइट आंसर होना चाहिए विंध्यन पहाड़ियों से, यानी कि चौदह का राइट आंसर हमारा सी होगा। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे शुष्क स्थान है? सबसे आपको ड्राई, मतलब कि ड्राइएस्ट एरिया बताना है भारत के अंदर। सबसे कम बारिश किस जगह पर होता है? शुष्क के जगह पर हम ऐसे भी ये सवाल आ सकता है कि सबसे कम बारिश किस जगह पर होती है। ऑप्शन दिया गया है मुंबई, दिल्ली, लेक और बंगलुरु। तो ये ये सवाल बहुत ये स्टैटिक सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ये सवाल मल्टीपल टाइम्स पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए लेह। भारत में सबसे जो कम बारिश होती है वो लेह में होती है। जैसलमेर, राजस्थान का जैसलमेर से भी कम यहाँ पर बारिश होती है और यह भारत का सबसे शुष्क स्थान माना जाता है, ठीक है। तो 15 का राइट आंसर हमारा सी होगा। आइए क्वेश्चन नंबर 16 में आते हैं। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। हम हमें हमारे देश में जो वर्षा का एक बड़ा भाग किस मानसून से प्राप्त होती है? तो आप देखेंगे कि केरल से चलती है, केरल से चलती है, ठीक है ना। ये मानसून जो है वो केरल से चलती है और ये फिर आगे की ओर ऐसे बढ़ती है। यानी कि हम कहां देख रहे हैं? उत्तर पूर्वी मानसून से, ये तो ऐसा है नहीं, वापस होते मानसून से ऐसा है नहीं, दक्षिण पश्चिम, आप ये समझ दक्षिण से निकलता है और ये सीधे पश्चिम की ओर ये चलते जाता है, ठीक है। तो दक्षिण पश्चिम मानसून इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। सोलह का राइट आंसर हमारा सी होना चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह में, भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? ये जब मानसून के सीजन में वो राज्य सबसे पहले न्यूज में भी आता है कि यहाँ पर आ, मतलब मानसून का अराइवल हो गया है और अब इसके बाद देश में धीरे धीरे उसका मतलब कवरेज एरिया बढ़ता जाएगा, मानसून का कवरेज एरिया बढ़ता जाएगा। तो सबसे पहला राज्य जहां पर मानसून का आगमन होता है वो कौन सा है? ऑप्शन ए में दिया असम, बी में दिया है पश्चिम बंगाल, सी में दिया है महाराष्ट्र और डी में दिया है केरल। बच्चों इस सवाल को खुद से हल किया जाए और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और इजी सवाल है, और इजी सवाल है। इसका राइट आंसर डी होगा, केरल, ठीक है ना। केरल पहला पहला ऐसा भारतीय राज्य है जहां पर सबसे पहले मानसून होता है, मानसून का आगमन होता है। सत्रह का आंसर डी होगा। अठारह में आते हैं, निम्न राज्यों में से किस राज्य में जाड़े के मौसम में बारिश मिलती है? लौटते मानसून है ना, उस राज्य में बारिश कराते हैं जब, ठीक है ना, ये लौटते मानसून के कारण बारिश होती है और जाड़े में बारिश होती है। तो केरल में, ऑप्शन बी में तमिलनाडु में, ऑप्शन सी पश्चिम बंगाल में और ऑप्शन डी उड़ीसा में।
किस राज्य में जाड़े के मौसम में वहां बारिश होती है? तो वो तमिलनाडु है, ठीक है ना। तमिलनाडु में जनवरी में बहुत ज्यादा बारिश होती है, कई दिनों तक लगातार बारिश होती रहती है। चेन्नई में अक्सर न्यूज में आइएगा, न्यूज में देखिएगा तो सारे स्कूल वगैरह बंद हो जाते हैं, इतना भीषण बारिश होता है चेन्नई में, लेकिन वो जाड़े के दिनों में होता है। यानी कि अठारह का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस में, अरे कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है, है ना। कौन सा राज्य इसमें अंतर्राष्ट्रीय सीमा को टच नहीं करता है या किसी विदेशी देश को टच नहीं करता है? बिहार ऑप्शन ए में, छत्तीसगढ़ ऑप्शन बी में है, उत्तराखंड ऑप्शन सी में है और मेघालय जो है वो ऑप्शन डी में है। तो अगर आप पूरा मैप देखेंगे तो मैप से यही पता चलेगा कि जो छत्तीसगढ़ है एकदम सेंट्रल इंडिया के एकदम बीच में है और ये किसी विदेशी देश को ये टच नहीं करता है। बिहार टच करता है नेपाल को, चलिए देखते हैं। उत्तराखंड टच करता है चीन और नेपाल को, ठीक है ना। और मेघालय जो टच करता है ये बांग्लादेश को, मेघालय जो टच करता है ये बांग्लादेश को टच करता है। लेकिन जो छत्तीसगढ़ है वो किसी दूसरे देश को वो टच नहीं करता है। तो हमारा राइट आंसर बी होना चाहिए। उन्नीस का जो राइट आंसर होगा वो बी होगा। आइएगा इसके बाद आते हैं नंबर ट्वेंटी में, निम्न में से कौन सा भारतीय शहर एक नदी के तट पर स्थित नहीं है? पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा भारतीय शहर एक नदी के तट पर स्थित नहीं है? ऑप्शन ए में है आगरा, ठीक है, ऑप्शन बी में है भागलपुर, ऑप्शन सी में है भोपाल और ऑप्शन डी में है कानपुर। बच्चों पहले आप इस प्रश्न को हल कीजिए, फिर इसके बाद देखा जाएगा कि इसका आंसर क्या हो रहा है, है ना। कह रहा है कि, कि कौन सा भारतीय शहर एक नदी के तट पर नहीं है, तो इसका राइट आंसर होना चाहिए सी होना चाहिए भोपाल, ठीक है ना। इसका राइट आंसर बी, इसका राइट आंसर सी होना चाहिए भोपाल। आगरा जो है यमुना नदी के तट पर है, थोड़ा सा एक एक चीज को देखा जाए, ठीक है। भागलपुर जो है वो गंगा नदी के तट पर है, कानपुर भी गंगा नदी के तट पर है, लेकिन ये जो भोपाल है इस ये किसी नदी के तट पर नहीं है। अतः हमारा ट्वेंटी का राइट आंसर सी होने वाला है, ठीक है ना। चलिए आते ट्वेंटी वन में, कह रहे कि मंदार पहाड़िया कहाँ स्थित है? भारत के किस राज्य में मंदार पहाड़िया स्थित है? झारखंड में, बिहार में, असम में और पश्चिम बंगाल में। एक बार पुनः सवाल क्या कह रहा है, मंदार पहाड़िया कहाँ स्थित है? स्टेट का नाम दिया गया है झारखंड में, बिहार में, असम में और पश्चिम बंगाल में। तो इसका राइट आंसर होना चाहिए बिहार में, ठीक है ना। बिहार के बांका जिले में मंदार पर्वत या मंदार पहाड़िया है ना आपको देखने को मिलेगी। यानी कि ट्वेंटी का राइट आंसर हमारा, ट्वेंटी वन का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आइएगा ट्वेंटी टू में आते हैं। करें कि निम्नलिखित में से किस एक राज्य में पटसन या जूट कहिए की खेती सार्थक रूप से नहीं की जाती है?
है ना, किस एक राज्य में पटसन की खेती या जूट की खेती सार्थक रूप से नहीं होती है? चलिए, असम में, पश्चिम बंगाल में, ओडिशा में और आंध्र प्रदेश में। किस स्टेट में जूट की खेती मतलब ना के बराबर होती है, आपको ये चुनना है। ठीक है, ऑप्शन दिया है असम में, पश्चिम बंगाल में, ओडिशा में और आंध्र प्रदेश में। बच्चों आप पहले वीडियो पॉज करके बनाएं, सीधे आप आंसर ना ले। ठीक है, मैं आपसे ये बार बार कहना चाहूंगा कि पहले आप इसको खुद से बनाएं और अपना आकलन करें। अगर आपको लगता है कि आपका ज्योग्राफी पर अच्छा पकड़ है तो आप इसका आकलन कर ले कि आप 50 में कितने स्कोर कर रहे हैं। इसका राइट आंसर सी होना चाहिए, ठीक है ना, 22 का राइट आंसर सी होना चाहिए। उड़ीसा एक राज्य है जहां पर सार्थक रूप से आ, मतलब कि वहां पर पटसन या जूट की खेती नहीं होती है। बाकी असम में होता है, पश्चिम बंगाल में होता है, आंध्र प्रदेश में होता है। चलिए 23 में हम आते हैं। भारत में सबसे बड़ी अलवण जल मतलब स्वच्छ जल, इसको आप फ्रेश वाटर कहिए, झील निम्नलिखित में से कौन सी है? है ना, सबसे कह रहा है कि सबसे बड़ी आपको फ्रेश वाटर लेक के नाम के बारे में बताना है कि भारत में सबसे बड़ा फ्रेश वाटर मतलब कि उसको आप कहिए स्वच्छ जल की झील कौन सी है? चिल्का झील, लोकटक झील, डल झील और वुलर झील। ठीक है, तो बच्चों इसका सबसे राइट आंसर क्या होना चाहिए? आप क्या गेस कर रहे हैं कि भारत में सबसे बड़ी जो स्वच्छ जल वाली जो झील है वो कौन सी है? तो इसका राइट आंसर होना चाहिए वुलर झील। वुलर झील कश्मीर में जो है ये भारत का सबसे बड़ा ये फ्रेश वाटर लेक है। ठीक है, चलिए हम आगे बात को लेकर चलते हैं ट्वेंटी, तो इसका मतलब है कि ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हमारा क्या होगा? ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हमारा डी होगा। ट्वेंटी फोर में आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांश है ना अंडमान निकोबार, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को पृथक करता है? ठीक है, आठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, दस डिग्री उत्तरी अक्षांश, बारह डिग्री उत्तरी अक्षांश और तेरह डिग्री उत्तरी अक्षांश। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रश्न को कई बार पूछा गया है। ठीक है, अब आपको इसमें से बताना है कि कौन सा अक्षांश अंडमान द्वीप समूह को निकोबार द्वीप समूह से अलग करता है, और इसका राइट आंसर होना चाहिए टेन डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड। ठीक है ना, टेन डिग्री जो उत्तरी अक्षांश है ये अंडमान और निकोबार को अलग करता है, यानी कि हमारा ट्वेंटी फोर का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आइए ट्वेंटी फाइव में देखते हैं, ट्वेंटी फाइव क्या कर रहा है, जंगली गधों का अभयारण्य है। ठीक है ना, जंगली गधे गधों के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन है, ऐसा भी पूछा जाता है कि किस राज्य में सबसे अधिक जंगली गधे हैं, तो कौन से राज्य हैं? यूपी में, असम में, गुजरात में और राजस्थान में। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए क्या होना चाहिए, थोड़ा सा आप इसको गेस कीजिए। इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, किस स्टेट में सबसे ज्यादा आपको मिलेंगे जंगली गधे?
चलिए बच्चों, तो इसका राइट आंसर हमने पा लिया है। 25 का राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? सी होगा, ठीक है ना। जो गुजरात है वो जंगली गधों के लिए प्रसिद्ध है। चलिए, गुजरात में शेर भी हैं तो गुजरात में गधे भी हैं, ठीक है। चलिए, ये इंटरेस्टिंग ये बात है कि गुजरात अपने शेरों के लिए प्रसिद्ध है तो गुजरात अपने गधों के लिए भी प्रसिद्ध है। 25 का राइट आंसर सी होगा। गुजरात के कच्छ के जो क्षेत्र हैं, जो कच्छ का जो क्षेत्र है, कच्छ के रण में है ना, ये आपको वाइल्ड एस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए 26 में आते हैं। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाला चोटी कौन सी है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे अधिक ऊंची चोटी कौन सी है? Saddle Peak, Mount Thuillier, Mount Diablo और माउंट कोयल। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए सैडल पीक। सैडल पीक जो है ना अंडमान निकोबार की सबसे ये ऊंची चोटी है, है ना। 26 का राइट आंसर हमारा ए होगा। आइएगा, करे क्या, नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर अवस्थित है वो है, किस नदी पर नागार्जुन सागर परियोजना है? ठीक है, भद्रा नदी, भीमा नदी, गोदावरी नदी और कृष्णा नदी। थोड़ा इसको गेस किया जाए, नागार्जुन सागर जो परियोजना है ये किस नदी पर है? तो इसका राइट आंसर डी होना चाहिए, ठीक है ना। ये कृष्णा नदी पर है। 27 का राइट आंसर डी होगा, ठीक है ना। और इससे जो बेनिफिटेड जो स्टेट है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना है। इससे जो लाभान्वित राज्य है वो क्या है? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। चलिए, यानी कि 27 का राइट आंसर हमारा डी होगा। आएगा 28 में, कह रहे कि कार्डमम पहाड़िया है ना, जिसको हम लोग हिंदी में इलायची पहाड़िया भी कहते हैं, ठीक है ना। कार्डमम पहाड़िया किन राज्यों के सीमाओं पर स्थित है? कह रहा क्या कि कार्डमम पहाड़िया किन राज्यों की सीमाओं पर स्थित है? चलिए, ऑप्शन ए में दिया है कर्नाटक और तमिलनाडु, बी में दिया है कर्नाटक और केरल, सी में दिया है केरल और तमिलनाडु और डी में दिया है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। कह रहे कि इलायची पहाड़िया किन राज्यों के सीमाओं पर स्थित है, या इसको आप कार्डमम भी पहाड़िया कह सकते हैं। इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो केरल और तमिलनाडु, ठीक है ना। केरल और तमिलनाडु के राज्यों के बीच कार्डमम पहाड़िया आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि 28 का राइट आंसर हमारा सी होना चाहिए। आइएगा 29 में आते हैं। मक्के की खेती की जा सकती है किस सीजन में, किस ऋतु में मक्के की खेती होती है? खरीफ के मौसम में, रबी के मौसम में, जायद के मौसम में और वर्ष भर, यानी कि सालों भर।
आसान, ये काफी आसान सवाल है। ये खरीफ, रबी, जायद अक्सर आपको ये प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो मक्के की खेती की जा सकती है खरीफ के मौसम में। खरीफ का मौसम शुरू होता है आपका वही क्या कहते हैं मई जून से शुरू होता है, मई छोड़ दीजिए जून जुलाई से शुरू होता है और अक्टूबर नवंबर तक इसके फसल काट लिए जाते हैं, ठीक है ना। रबी की जो खेती होती है वो नवंबर से शुरू होता है और अप्रैल तक इसका फसल काट लिया जाता है, जैसे गेहूं। और बीच के जो दो महीने हैं अप्रैल और मई, इसमें जायद की खेती होती है। तो ये इन सारी बातों को हम अलग से हम लोग लेके चलेंगे। चलिए, यानी कि 29 का राइट आंसर हमारा ए होना चाहिए। आइएगा 30 में आते हैं। केसर की सबसे अधिक मात्रा होती है कहां पर? पूर्वोत्तर पहाड़ियों में, कश्मीर में, केरल में और गोवा में। ये केसर वाली बात कुछ समय पहले हुआ है, अगर आप याद कर सकते हैं तो बहुत आसान ये प्रश्न है कि सबसे अधिक केसर होता है कश्मीर में, ठीक है ना। सबसे अधिक जो केसर होता है वह कश्मीर में होता है। थर्टी का राइट आंसर हमारा बी होगा। आइए थर्टी वन में करें कि अमृतसर एवं शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है। सवाल एक, को एक बार फिर से सुना जाए, करे क्या अमृतसर और शिमला लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित है, उनका अक्षांश लगभग एक ही है, परंतु उनके जलवायु में भिन्नता का कारण क्या है, ये पूछा गया है, है ना। मतलब अमृतसर आप ऐसे समझिए कि एक गर्म शहर है, शिमला एक कूल शहर है, ठंड शहर है, जबकि दोनों का अक्षांश एक ही है। तो इनके जलवायु की भिन्नता के कारण क्या है? इनकी ऊंचाई में भिन्नता, समुद्र, उनकी समुद्र से दूरी, शिमला में बर्फबारी और अमृतसर में प्रदूषण। किस वजह से इनके जलवायु में भिन्नता है? तो इनकी जलवायु में भिन्नता है समुद्र से इनकी ऊंचाई में भिन्नता के वजह से, क्योंकि शिमला का ऊंचाई अलग है, अमृतसर का ऊंचाई अलग है, और यही जो समुद्र तल से जो ऊंचाई होती है इनके क्लाइमेट पर असर डालता है। यानी कि हमारा थर्टी वन का राइट आंसर हमारा ए होगा। आइएगा थर्टी टू में आते हैं। कह कि निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग की सर्वाधिक लंबाई पाई जाती है? आपको स्टेट का नाम बताना है जिसमें कि राष्ट्रीय राजमार्ग की सबसे अधिक लंबाई पाई जाती है, तो वो कौन स्टेट है भाई? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? आपकी स्क्रीन पर चार ऑप्शन दिया गया है, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। सबसे अधिक राष्ट्रीय राजमार्ग की सर्वाधिक लंबाई कहां पर है? तो इसका राइट आंसर उत्तर प्रदेश होना चाहिए, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश में राजस्थान, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश से भी ज्यादा लंबाई की राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है। ये खुद भी एक बड़ा स्टेट है। तो ट्वेंटी थर्टी टू का राइट आंसर हमारा डी होना चाहिए। आइएगा थर्टी थ्री में।
निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आपको इसमें से मिसमैच पेयर को चुनना है। चलिए, चेन्नई भारत का सबसे गहरा पतन ये कहा गया है। चलिए, कोच्चि प्राकृतिक पतन ये कहा गया है। जवाहरलाल नेहरू पतन भारत का एकमात्र मशीनीकृत पतन है। अच्छा, और कांडला ज्वारीय पतन है। आप कुछ सेकंड का समय लीजिए, आप इस प्रश्न को हल कीजिए। इसमें से बताना है कि कौन सा सुमेलित सही नहीं है, कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है। तो बच्चों इसका राइट आंसर ए होना चाहिए। चेन्नई भारत का सबसे गहरा पतन नहीं है, आप ऐसा समझिए। भारत का जो सबसे गहरा पतन है वो कृष्णाट्टम है, वो कृष्णाट्टम है, आप ऐसा समझिए। आंध्र प्रदेश में जो कृष्णापट्टनम, सॉरी पट्टनम है ना, अट्टम नहीं है ना, कृष्णापट्टनम, सॉरी इसको पट्टनम कहिए, जो कृष्णापट्टनम है ना, ये सबसे गहरा पतन है भारत के अंदर में। कृष्णापट्टनम जो है वो सबसे गहरा पतन है भारत में। लेकिन ये हमारा सही है, कोच्चि जो है प्राकृतिक पतन है, जवाहरलाल नेहरू जो पतन है वो भारत का एकमात्र मशीनीकृत पतन है, और कांडला जो है ये ज्वारीय पतन है। तो इसका मतलब है कि हमारा राइट आंसर क्या होना चाहिए, हमारा 33 का राइट आंसर जो होना चाहिए वो ए होना चाहिए, यही गलत है। चलिए, भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? सबसे ज्यादा रेशम कहां पर होता है? चलिए देखिए, असम में, कर्नाटक में, बिहार में और आंध्र प्रदेश में। सबसे ज्यादा जो रेशम उत्पादक जो राज्य है वो है कर्नाटक, वो है कर्नाटक। यानी कि हमारा 34 का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं भारत का सबसे बड़ा पेट्रो रसायन कारखाना किस राज्य में स्थित है? सबसे बड़ा पेट्रोकेमिकल जो है किस राज्य में स्थित है पूछा गया, गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, असम में और तमिलनाडु में। सबसे जो बड़ा पेट्रो जो रसायन कारखाना है वो गुजरात में है, ठीक है ना, वो, वो गुजरात में है। 35 का राइट आंसर हमारा ए होना चाहिए। आइएगा 36 में बढ़ते हैं। भिलाई स्टील प्लांट भारत सरकार तथा निम्नलिखित में से किस एक का संयुक्त उपक्रम है? यानी कि जो भिलाई स्टील जो प्लांट का गठन किया गया है उसमें एक तरफ है भारत सरकार और एक और देश है जिसके सहायता से भिलाई स्टील प्लांट का निर्माण किया गया था। चलिए, रूस, ब्रिटेन, जर्मनी और पोलैंड। इसका राइट आंसर होना चाहिए रूस, ठीक है ना। रूस और भारत सरकार की मदद से भिलाई स्टील प्लांट का स्थापना किया गया था। यानी कि 36 का राइट आंसर हमारा ए होना चाहिए। आइए 37 में कह रहे कि निम्नलिखित निम्न में से किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा है? सबसे ज्यादा इंटरनेशनल जो बॉर्डर है वो भारत के किस देश के साथ है? चीन के साथ, पाकिस्तान के साथ, बांग्लादेश के साथ और नेपाल के साथ। बहुत बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट ये सवाल है कि किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा है और इसका राइट आंसर होना चाहिए बांग्लादेश। चार हजार है ना छियानवे किलोमीटर है ना ये बनाता है भारत और बांग्लादेश का सीमा रेखा।
भारत और बांग्लादेश के सीमा रेखा की जो लंबाई है वो है चालीस चार हजार छियानवे किलोमीटर। बाकी जो इसके बाद चाइना है, पहले सबसे पहले बांग्लादेश, इसके बाद चाइना, इसके बाद पाकिस्तान है। तो हमारा राइट आंसर हमारा सी होना चाहिए। 37 का राइट आंसर हमारा सी होगा। चलिए हम लोग बात को आगे लेके चलते हैं। 38 में निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? आपको माना बेमेल, आपको इसमें से पेयर खोजना है। रेलवे जोन इधर दिया हुआ है और इधर मुख्यालय दिया हुआ है। अक्सर ऐसा सवाल आता है रेलवे जोन और मुख्यालय से संबंधित, इसमें से आपको मिसमैच चुनना है जो सुमेलित नहीं है। चलिए, उत्तर पूर्वी रेलवे इसका मुख्यालय गोरखपुर में है, दक्षिण पूर्वी रेलवे इसका मुख्यालय भुवनेश्वर में है, पूर्वी रेलवे इसका मुख्यालय कोलकाता में है और दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे इसका जो मुख्यालय वह बिलासपुर में है। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, रेलवे जोन से रिलेटेड तो सवाल आपको मिलना ही मिलना है। और इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए दक्षिण पूर्वी रेलवे। दक्षिण पूर्वी रेलवे का जो मुख्यालय वो भुवनेश्वर नहीं है, इसका जो मुख्यालय वो कोलकाता है। तो कलकत्ता जो है वो आपका, आपका वो पूर्वी रेलवे का भी मुख्यालय है और दक्षिण पूर्वी रेलवे का भी मुख्यालय है। चलिए, तो इसका मतलब है कि 38 का राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। आइए 39 में करें क्या भारत के किस राज्य में सबसे अधिक सूती वस्त्र मिल है? सबसे ज्यादा कॉटन मिल्स का संख्या कहां पर है? ऑप्शन दिया है मध्य प्रदेश, दूसरा है महाराष्ट्र, सी है गुजरात और डी है पश्चिम बंगाल। तो बच्चों भारत में सबसे अधिक जो सूती वस्त्र की मिल है वह महाराष्ट्र में है, वह महाराष्ट्र में है, ठीक है ना। 39 का राइट आंसर हमारा बी होगा। आइएगा नंबर 40 में आते हैं। कोई, कोई करे कि कोयले की स्थानीय आपूर्ति उपलब्ध नहीं है, किस है ना को है ना किसको कोयले की लोकल सप्लाई उपलब्ध नहीं है, मतलब कि उसको कोयले को लोकल सप्लाई से दूर उसका स्थापना किया गया है। चलिए, टिस्को जमशेदपुर को, वीआईएसएल भद्रावती को, एचएसएल दुर्गापुर को और एच, एचएसएल भिलाई को। करे कि कोयले की स्थानीय आपूर्ति उपलब्ध नहीं है। हालांकि कोयले का, सॉरी, कह रहा है क्या, कहने का मतलब है कि स्टील का, आयरन और स्टील की जो कंपनियां हैं ये वही जगह इनको स्थापित किया गया है जहां पर कोयले का सुगमता से उपलब्धता हो, उनको जल विद्युत मिल सके, उनके लिए बंदरगाह भी सुलभ हो। तो ये सारी चीजें नजर में रख करके है ना आयरन एंड स्टील कंपनी का गठन किया जाता है या किया गया है। लेकिन वीआईएसएल भद्रावती, आप ऐसा समझिए, इसका गठन जो है वो कोयले क्षेत्र से बहुत दूर रखा गया है, ठीक है ना। इसको कोयले का लोकल सप्लाई नहीं है, जबकि टिस्को जमशेदपुर को मिल जाता है कोयला, झारखंड में ही कोयले के खान है, पश्चिम बंगाल में भी है। चलिए ठीक है, दुर्गापुर को इसी तरह से मिल जाता है, आ, आ, रानीगंज क्षेत्र से, है ना, जो कि काफी नजदीक में है। लेकिन बाबा बुदन की पहाड़ी से भद्रावती को मिलता है, ठीक है ना। भद्रावती है ना विश्वेश्वरैया आयरन स्टील लिमिटेड, आप ऐसा समझिए, विश्वेश्वरैया आयरन स्टील लिमिटेड को मिलता है बाबा बुदन की पहाड़ी से। लेकिन बाबा बुदन की पहाड़ी काफी दूर पर है भद्रावती से, अतः हमारा 40 का राइट आंसर जो होगा वो बी होगा। आइएगा 41 में, पेट्रो रसायन के उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र कहां पर स्थित है? पेट्रो रसायन का सबसे बड़ा उत्पादन कहां पर होता है? जामनगर में, अंकलेश्वर में, नूनमाटी में और ट्राम्बे में। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि पेट्रो रसायन के उत्पादन का सबसे बड़ा केंद्र कहां पर है? तो इसका सबसे बड़ा केंद्र जामनगर, ठीक है ना। जामनगर रिलायंस का सबसे बड़ा वहां पर ऐसे समझिए कि पेट्रोकेमिकल का फैक्ट्री स्थापित किया गया है, ठीक है ना। यानी कि 41 का राइट आंसर हमारा ए होगा। आइएगा नेक्स्ट, बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? डालमिया नगर प्रसिद्ध है किस चीज के लिए? रेशम के लिए, सीमेंट के लिए, चमड़ा के लिए और जूट के लिए। बच्चों ये बहुत इजी सवाल है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल भी है एग्जाम्स के लिए। तो इसका है ना डालमिया नगर जो है वो सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है ना। डालमिया नगर जो है वो सीमेंट के लिए प्रसिद्ध है। 42 का राइट आंसर हमारा बी होने वाला है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं 43 में, कह क्या प्रति हेक्टेयर गेहूं के उत्पादन में प्रथम स्थान है किस राज्य का? प्रति हेक्टेयर के उत्पादन से प्रथम स्थान है। चलिए पंजाब का, उत्तर प्रदेश का, बिहार का और हरियाणा का। प्रति हेक्टेयर के हिसाब से सर्वाधिक उत्पादन गेहूं का किस राज्य में होता है? तो वो है पंजाब। हालांकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा गेहूं होता है, लेकिन यदि प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बात किया जाए तो उसमें पंजाब प्रथम स्थान रखने वाला स्टेट है। यानी क्या जैसा सवाल पूछा गया है प्रति हेक्टेयर गेहूं का उत्पादन पूछा गया है। यदि कहा जाता है कि सबसे ज्यादा गेहूं का उत्पादन किस राज्य में होता है तो वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। लेकिन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको गेहूं का उत्पादक राज्य पूछा गया है, तो 43 का राइट आंसर हमारा ए होना चाहिए। आइए 44 में कह रहा है क्या क्राइसोलाइट का सबसे बड़ा भंडार है कहां पर? क्राइसोलाइट का सबसे बड़ा भंडार मिला है झारखंड में, उड़ीसा में, कर्नाटक में और आंध्र प्रदेश में। बच्चों इसका राइट आंसर होना चाहिए आंध्र प्रदेश, ठीक है ना, जहां पर क्राइसोलाइट का सबसे बड़ा भंडार मौजूद है। यानी कि 44 का राइट आंसर हमारा डी होने वाला है। आइए 45 में अरे के नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र स्थित है। आपको वो स्टेट बताना है जहां पर नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र स्थित है। मेघालय में, असम में, अरुणाचल प्रदेश में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में नामचिक नामफुक नाम का कोयला क्षेत्र है, ठीक है। यानी कि 45 का राइट आंसर हमारा सी होना चाहिए। आइए 46 में, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है कौन? सबसे ज्यादा मूंगफली किस राज्य में होता है? गुजरात में, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में और केरल में। बहुत ही इस नेचर के सवाल है, ऐसा सवाल को जरूर किया जाना चाहिए। तो इसका बच्चों इसका जवाब होना चाहिए, है ना, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो हमारा गुजरात है, यानी कि हमारा 46 का राइट आंसर हमारा ये होगा। आइए 47 में करेंगे तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई होता है, है ना, किस राज्य में? तालाब भी तो सिंचाई का एक साधन है, लेकिन किस राज्य में इसका सबसे ज्यादा यूज होता है, सवाल ये है। तमिलनाडु में, बिहार में, आंध्र प्रदेश में और केरल में। तो सर्वाधिक सिंचाई तालाब द्वारा होता है तमिलनाडु में, ठीक है ना, तमिलनाडु में, यानी कि हमारा 47 का राइट आंसर हमारा ये होगा। आइएगा इसके बाद हम लोग आते हैं 48 में। ताप्ती नदी पर स्थित उकाई परियोजना का संबंध किस राज्य से है? उकाई परियोजना ताप्ती नदी, देखिए यहाँ पर आपको एक अभी क्वेश्चन का आंसर दे दिया गया है। ऐसा भी पूछ सकता था कि उकाई परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो वो ताप्ती नदी, लेकिन प्रश्न में ताप्ती नदी को भी रख दिया गया है। तो ये जो ताप्ती नदी, जो ताप्ती नदी पर स्थित जो उकाई परियोजना है, इसका संबंध जो है वो गुजरात से है, इसका संबंध जो है गुजरात से, इससे बेनिफिट जो मिलता है वो गुजरात को मिलता है, यानी कि 48 का राइट आंसर हमारा बी होना चाहिए। आइएगा 49 में, भारत में सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है, लीस्ट डेंसिटी है ना, पॉपुलेशन डेंसिटी किस स्टेट का है सबसे कम? नागालैंड का, त्रिपुरा का, सिक्किम का और अरुणाचल प्रदेश का। तो बच्चों अरुणाचल प्रदेश भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है, ठीक है ना। भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य वह है आंध्र प्रदेश, सॉरी अरुणाचल प्रदेश। 49 का राइट आंसर हमारा डी होगा। आते हैं 50वां नंबर के सवाल पर, पामलू है, पामलू क्या है, ठीक है ना, पामलू है तो पामलू क्या है, चलिए देखते हैं। मणिपुर में स्थानांतरित कृषि का एक स्थानीय नाम है। स्थानांतरित कृषि नहीं समझ में आ रहा है तो आप इसको शिफ्टिंग एग्रीकल्चर समझिए। एक क्षेत्र में एग्रीकल्चर का काम पूरा हो जाने के बाद उसको काट छाट दिया जाता है, एकदम साफ कर दिया जाता है, फिर आगे बढ़ा जाता है, इसको आप शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहिए। चलिए अब सवाल क्या है कि भारत में स्थानांतरित, सॉरी मणिपुर में स्थानांतरित कृषि का एक नाम है पामलू। पहले सवाल है कि पामलू क्या है, तो मणिपुर में स्थानांतरित कृषि का एक स्थानीय नाम है, मणिपुर में स्थित एक राष्ट्रीय पार्क का नाम है, मणिपुर का एक जानवर का नाम है और मणिपुर की एक पहाड़ी का नाम है। तो पामलू जो है वो स्थानांतरित कृषि का एक नाम है, लोकल नेम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर 50 का राइट आंसर हमारा ए होने वाला है। तो बच्चों आज के इस वीडियो सेशन में हम लोगों ने टोटल 50 MCQ किए, जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इस वीडियो सेशन को पूरा देखें। अगर आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें। आगे आने वाले दिनों में आपको और भी अच्छे आ, मतलब वीडियोस देखने को मिलेंगे। आज की बात बस इतना ही। Thank you very much.